मेरे प्रिये साथियों, सबसे पहले मैं वेटरंस इंडिया से जुड़े सभी पूरों सहिनिकों को कारगिल विजय दिवस की हर्दिक शुपकामनाई देता हूं। आपका संगठन वेटरंस के बीच में लगातार अपनी सक्रीता बनाए हुए है। इसके लिए आप सभी बढ़ाई के पात्र है। साथी कारगिल विजय दिवस के आउसर पर मैं सभी सहिनिकों युम देश वाशियों को भी हर्दिक शुपकामनाई देता हूं। कारगिल विजय दिवस के वल एक दिन नहीं है। बलकि इस देश के सैनिकों के पराक्रम और शौर का यह वियोत्स है। साथियों हमारे देश में अनेक परव ऐसे आते हैं जो इस देश के बीर सपूतों के शौर और पराक्रम की याद दिलाते हैं। वैचे तो हमारा देश इन वीरों के प्रती कृतग्यता को कभी नहीं भूल सकता। फिर भी ये दिवस उन वीरों के सम्मान में हर बार एक नई जोटी जला जाते हैं। कारगिल विजय दिवस भी उन्ही महान परवों में से एक है। मैं आज के दिन मात्रिभूंग पर अपना सरवस्य नयौचावर कर देने वाले उन्हान सेनानियों का अस्मरण करता हूं। और उन्हें शीष जुकाकर अपनी फ्रद्धान्जली भी एरपित करता हूं। साथ ही उन शहीदों की माताओं और उनके समस्थ परिजनों को भी मैं शीष जुकाकर नमन करता हूं। मैं उन बहादुर सेनकों के प्रतिभी अपनी कतगता प्रकट करता हूं। जो युद्ध में घायल हो गए और किसी प्रकार की शारीरिक अक्षमता से घिर गए। साथियों या किस वर्स पहले कारगिल की बर्फीरी शोटियों पर हुई हमारी वीजय को आजपूरा देश एक साथ याद कर रहा है। उन वीरों की याद और उनके सम्मान में जगह जगह पर कारगिल वीजय डिवस मनाया जा रहा है। अनेक कारक्रम आयोजित किये जा रहे हैं। यह सभी कारक्रम विपरीद परिशितियों में हमारी स्यनाओ द्वारा युद्ध जीतने की खुशी की याद में तो हैं ही साथिय भारत देश की जनता के लिए एक महान प्रेणा के स्रोत भी हैं। साथियों यह विए डिवस किसी भूभाग विशेश को जीत लेने या उसे बचाये रखने भर की याद तक सीमित नहीं है। यह दिवस देशों के बीच हुई गोली बारी और बारूदी युद्ध में हमारी विजय की याद तक ही सीमित नहीं है। बलकि यह दिवस हमारे देश के त्याग, बलिजान, साहश, समर्पन, शौर और संकल्प की बहान परंपरा की एक बहान कड़ी की रूप में दर्ज है। यह परंपरा इस देश की संस्कृति का एक अहम हिस्सा है जो सदियों से लगातार चली आ रही है। साथियों, युद्ध के समय मैदान में भले ही कुछ एक हजार सैनिकों परवास्तों में पूरा देश वह युद्ध लड़ रहा होता है। सभी देशवाश्यों की आसाएं, आकांचाएं और इच्छाएं एक साथ आकर अपने राष्ट की जीत पर ठहर जाती है। मुझे वह दिर्श आज भी अपनी आखों में साफ दिखाई पड़ता है। जब टीवी पर यह सुदूर छत्रों में रेडियो पर कारगिल युद्ध से जुड़ी खबरें आती थी तो गाओं के गाओं और शहरों में आफिस दफ्तर में लोग अपना काम छोड़ कर खबर की तरफ मुड़ जाते थे। देश की बच्चे-बच्चे को कारगिल, द्राश, टाइगर हिल जैसे नाम रट गए थे। सबकी आँखों में बस एक ही उबीद और एक ही विश्वास किसी भी सूरत में भारत भारत देश की विजय है। आप लोगों को याद होगा, भागोलिक परिस्टियों के चलते कई बारी स्थितियां हमारे विपरीत हुई। मामला आगे पीछे हुआ। पर नमन है उन देश वक्त हीर युद्धाओं को जिन्होंने अपने संकल पर तनिक भी आँच नहीं आने दे। वह मोर्चे पर लगा था डटे रहे और अंततह तमाम छल और सड्यंत्र को मात देते हुए बीजय होकर वापस आये। इस तरह है जीत हमारे संकल और उमीदों की जीत थी। मेरे प्यारे शात्यों कारगिल ना केवल हमारे रास्ति स्वाविमान का बलकि एक इंजस्टिस के खिलाफ उठाए गए एक बड़े कदम का भी प्रतीक था और रहेगा। कारगिली बीजय के सिल्पी तत्कालीन प्रधान मंतरी स्री अटल विहारी बाज पेई जी ने उस समय राष्टी सुरक्षा पर अपना जो दृष्टिकोंड प्रस्तुत किया था उसका जिक्र मैं यहां करना चाहूंगा। उन्हों ने कहा था हमने यह साबित कर दिया कि हम किसी बाहरी दवाओ के सामने नहीं जुकेंगे। हम उसे मुहतोड यवाब भी देंगे। साथियों यह सेंटिमेंट जैसा 21 साल पहले था वैसा ही आज भी है। हम शांत चाहने वाले देश हैं पर किशी संकट के समय अपनी रास्ति एकता और संप्रवता के लिए बड़े से बड़ा कदम उठाने के लिए भी हम हमेशा तयार हैं। अभी हाल ही में मुझे लेह लद्दाक जाने और वहां से इन बीर सपूतों को फ्रद्धांजली देने का आउसर प्राप्त हुआ था। इसके पूर्व हमारे आदर्णी प्रधानमंत्री स्रींदर्णर मोदी जी का भी वहां जाना हुआ था। और उन्होंने वहां अपने सैनिकों के साथ एक जीवंद संबंध स्थापित किया। मैंने अनभव किया कि कितनी कठिन और विपरीत परिस्टियों में भी हमारी जामाज बहादरों ने अपना सैयम और धैर बनाए रखकर दुस्मनों को मुहतोड जवाब दिया था। कि बीस वर्स पहले के मुकाबले मैंने वहां बहुत बड़ा बदलाओ देखा। वह चाहे एक्विप्मेंट प्रफाइल हो। हाल ही में डिप्लाइड गंस हों या फिर एरियल एसेट्स हों जो नौक्यवल्ड टूप्स की बलकि टैंक्स और बीमपीज की भी स्पीडी मॉप्लाइजेशन में शक्षम है। मित्रो यह दिवस हमें याद दिलाता है कि एक सैनिक हमेशा एक सैनिक होता है। वह ना किसी जात का होता है ना किसी मजभब का ना किसी वर्ग का होता है ना किसी वर्ण का उसका एक मात्र धर्म होता है करतब निस्ठा। सैनिक का एक मात्र धर्म होता है अपने राफ्ट के परती करतब और सेवभाव। यह कहते हुए मुझे गर्व होता है कि हमारी आर्ण फोर्सेश की इसी कमिटमेंट के कारण हमारा देश एक सुरक्षित और गौरव पुहुन जीवन जीता है साथियों आज हम देश वाशियों को अपने सैनिकों की इसी निष्ठा और करतब विभाव का अनुकरन करने की जरूरत है हम सबको अपने देश का एक इमानदार सैनिक बनने की जरूरत है देश की सीमा पर रहकर देश की सिवा करना एक सैनिक का धर्म तो है ही साथी देश के अंदर रहकर भी देश के प्रति अपने करतब्यों का इमानदारी से निर्वाह करना भी एक सैनिक धर्म ही है इस देश को सुरक्षित रखने का कारे अगर हमारे सीमा के सैनिक कर रहे हैं तो इसकी एकता, अखंडता और भाई शारे को बरकरार रखना हमारी जिम्मेलारी है हमारे देश में हमेशा अमन्चैन बना रहे, आपसी सोहारद बना रहे और हम लगातार विकास के पत पर उन्मुक रहें मैं समझता हूँ हमारे बीर बहादुर जवानों के लिए यह सबसे बड़ी फरद्धान जली होगी साथियों यह हमारे देश के बीर जवानों के परती कृतक गता का भाव रखता है मात्र भूम की सेवा में इन बीर सपुतों का वेलजान यद्यप बेजोड है और इसकी कोई कीमत नहीं चुकाई या सकती है लेकिन हम भी स्वाफ दिलाते हैं यह सरकार सही हुई इन बीर जवानों के परिजनों के साथ खड़ी है आज का हमारा हर वैरियर आने वाले कल का सम्मानित वेटरन है अपने वेटरन्स की कुशलचेम और उनकी संतुष्टी सुलिश्चित करना यह हमारा परम करतब्य है और यह सरकार अपने करतब्य को अच्छी तरह समझती है देश की सेवा का उसर मिलने के साथ ही वन रैंक वन पेंशन जैसी पहल पर कारे करना इसका एक उदाहन है ऐसे ही और भी कई उदाहन है जिनमें हमारे वेटरन्स के वेलफेर और उनके रीशेटलमेंट और हेल्थ केर पे क्योंकि एजुकेशन के साथ साथ बरतमान में आई महामारी यानि कोबिड रेस्पांस के लिए भी हमारी और से बड़े पैमाने पर प्रियास किया रहे हैं सभी हेल्थ केर आर्गनाईजेशन के रिजिनल सेंटर्स को या एडवाजरी जारी की गई है कि किसी भी वेटरन को बहुत ही अच्छा लगा और सचमुछ मुझे गर्वकी भी अन्वूत हुई कि केंद्रिया साइनिक बोर्ड ने पूरे देश से एक लाख असी हजार ऐसे यक फर्विसमेन को आइडेंटिफाई किया है जो आवश्यक्ता पढ़ने पर करोना काल में भी अपनी स्यमाएं दे की व्यवस्था करने लोगों से फिजिकल डिस्टैंसिंग का अनुपालंग करवाने और इंटर स्टेट माइग्रेंट वर्कर्स की मुव्मेंट कंट्रोल करने में अपना सहयोग दिया है देश सेवा की इससे बड़ी प्राकास्था और क्या हो सकती है कि जिन से इनकों ने कल तक सीमा पर अपने देश की सुरक्षा की आज संकट के समय सीमा के अंदर भी वे तन मन से देश को अपनी सेवा देने के लिए तत्पर हैं मेरे साथियो मैं पुनह एक बार अपने बीर जवानों के प्रति फ्रद्धान्जली अर्पित करते हुए हर हाल में उनके परजनों की देख भाल का संकल्प दोहराता हूं और हर इस्टि में उनके साथ खड़े होने का बचन देते हुए अपना निवेदन यहीं समाप्त करता हूं आप सबको धन्यबाद व्यए हिंद